हरे कृष्णा। Shri Chaitanya Charitamrita Adi Lila परिचय। मूल रूप से अप्रैल 10 से 14 उन्नीस सौ सड़सठ को अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ न्यूयॉर्क के समक्ष एसी भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद द्वारा कृष्णदास कविराज गोस्वामी कृत Chaitanya Charitamrita भगवान Chaitanya महाप्रभु की प्रामाणिक जीवनी पर दिए गए पाँच प्रातःकालीन व्याख्यानों के रूप में। Chaitanya का शाब्दिक अर्थ है जीवंत शक्ति, चरित का अर्थ है चरित्र और अमृत का अर्थ है अमर। सजीव प्राणी होने के नाते हम हिल-डुल सकते हैं, किंतु एक मेज ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि उसमें जीवनी शक्ति नहीं है। गति यानी हिलना डुलना तथा क्रियाशीलता को जीवनी शक्ति का चिन्ह या लक्षण माना जा सकता है। निसंदेह यह कहा जा सकता है कि जीवनी शक्ति के बिना कोई क्रियाशीलता नहीं आ सकती। यद्यपि भौतिक अवस्था में जीवनी शक्ति रहती है, किंतु वह अमृत अर्थात अमर नहीं होती। अतएव Chaitanya Charitamrita शब्दों का अनुवाद जीवंत शक्ति का अमर चरित्र के रूप में किया जा सकता है। किंतु यह जीवंत शक्ति अमर रूप में कैसे प्रदर्शित होती है? यह इस भौतिक ब्रह्मांड में मनुष्य या किसी अन्य प्राणी द्वारा प्रदर्शित नहीं की जा सकती, क्योंकि हम में से कोई भी व्यक्ति इन शरीरों में अमर नहीं है। हम में जीवनी शक्ति है, हम कार्य करते हैं और हम अपनी प्रकृति तथा वैधानिक स्थिति से अमर हैं, किंतु हम जिस भौतिक स्थिति में लाकर रखे गए हैं उसमें हमारी अमरता का प्रदर्शन नहीं हो पाता। कठोपनिषद में कहा गया है कि अमरता तथा जीवंत शक्ति हम और ईश्वर दोनों में होती है। यद्यपि यह सच है कि हम तथा ईश्वर दोनों ही अमर हैं, किंतु अंतर तो है ही। हम जीव होने के नाते अनेक कर्म करते हैं, किंतु हम में ऐसी प्रवृत्ति रहती है जिससे हम इस भौतिक प्रकृति में आ गिरते हैं। ईश्वर में ऐसी प्रवृत्ति नहीं पाई जाती। सर्वशक्तिमान होने के कारण वे कभी भी भौतिक प्रकृति के नियंत्रण में नहीं आते। निसंदेह भौतिक प्रकृति उनकी अचिंत्य शक्तियों में से केवल एक शक्ति का प्रदर्शन है।
हमारे और ईश्वर के बीच का अंतर समझने के लिए एक उदाहरण सहायक हो सकता है। हमें भूमि से आकाश में केवल बादल दिखते हैं, किंतु यदि हम बादलों के ऊपर उड़कर जाएं तो हमें चमकता सूर्य दिखेगा। आकाश में गगनचुंबी महल तथा शहर बहुत छोटे प्रतीत होते हैं। इस प्रकार ईश्वर के पद से यह समस्त भौतिक सृष्टि नगण्य एवं तुच्छ लगती है। बद्ध जीव की प्रवृत्ति है कि वह उन ऊंचाइयों से नीचे आना चाहता है जहां से विहंगावलोकन किया जा सकता है, किंतु ईश्वर में यह प्रवृत्ति नहीं पाई जाती। माया में आ गिरने की प्रवृत्ति ईश्वर में नहीं है। जिस तरह सूर्य में यह प्रवृत्ति नहीं होती कि वह बादलों के नीचे आए। मायावादी तत्वज्ञानियों का मत है कि जब जीव तथा ईश्वर भी इस भौतिक जगत में आते हैं तो दोनों की माया, दोनों ही माया के वश में रहते हैं। यही उनके दर्शन का दोष है। हमें भगवान श्री Chaitanya महाप्रभु को अपने में से एक जैसा नहीं समझना चाहिए। वे स्वयं श्री कृष्ण हैं, सर्वोपरि व्यक्ति हैं, इसलिए वे कभी भी माया रूपी बादल द्वारा आवृत नहीं होते। श्री कृष्ण उनके विस्तार और यहाँ तक कि उनके उन्नत भक्त भी माया के बंधन में कभी नहीं आते। भगवान Chaitanya कृष्ण भक्ति का उपदेश प्रदान करने के लिए इस पृथ्वी पर आए। दूसरे शब्दों में वे स्वयं कृष्ण हैं, जो जीवों को कृष्ण तक पहुंचाने के सही मार्ग की शिक्षा देने देते हैं। वे उस शिक्षक की तरह हैं जो अपने छात्र को कमजोर देखकर लेखनी लेकर लिखाता लिखता है और बोलता जाता है, इस तरह आ आ ई ई लिखो। इससे यह नहीं समझना चाहिए कि शिक्षक स्वयं आ आ ई ई सीख रहा है। इसी तरह यद्यपि भगवान Chaitanya भक्त के वश में प्रकट होते हैं, किंतु हमें मूर्खतापूर्ण ढंग से यह नहीं सोचना चाहिए कि वह एक साधारण पुरुष हैं। हमें यह सदा स्मरण रखना होगा कि भगवान Chaitanya स्वयं कृष्ण यानी ईश्वर हैं, जो हमें शिक्षा दे रहे हैं कि किस तरह कृष्ण भक्त बना जाए और हमें इसी प्रकाश में उनका अध्ययन करना चाहिए। श्रीमद् भगवत गीता के अठारहवें अध्याय के छियासठवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, सभी धर्मों को त्याग दो और मेरी शरण में आओ, मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा।
किंतु हम कहते हैं, अरे शरण में जाऊँ, मेरे ऊपर तो अनेक उत्तरदायित्व हैं। और माया हमसे कहती है, तुम ऐसा मत करना, नहीं तो तुम मेरे बंधन से छूट जाओगे, मेरे चंगुल में फंसे रहो और मैं तुम्हें लतियाती रहूँगी। यह सच है कि हम माया द्वारा निरंतर उसी तरह लतियाते जा रहे हैं, जिस तरह कामुक गधे को एक गधी संभोग के लिए आते समय मुख पर लात मारती है। इसी प्रकार से कुत्ते तथा बिल्लियाँ भी मैथुन के समय हमेशा लड़ते झगड़ते हैं। यहाँ तक कि जंगल में हाथी को पकड़ने के लिए उसे प्रशिक्षित हथनी के द्वारा गड्ढे तक ले जाया जाता है। हमें प्रकृति की इन चालों से शिक्षा लेनी चाहिए। माया के पास फंसाने के अनेक तरीके हैं और भौतिक जगत में उसका सबसे प्रबल बंधन यानी पाश स्त्री है। निसंदेह हम ना तो पुरुष हैं ना स्त्री, क्योंकि ये उपाधियाँ हमारे बाह्य वस्त्र यानी शरीर को ही लागू होती हैं। वास्तव में हम सब श्री कृष्ण के दास हैं, किंतु बद्ध जीव में हम सुंदर स्त्री रूपी लोहे की जंजीर में जकड़ जकड़े हुए होते हैं। इस तरह प्रत्येक नर यौन जीवन में बंधा है। अतएव जब भी कोई व्यक्ति भौतिक बंधन से छूटने का प्रयास करना चाहे तो उसे सबसे पहले अपनी काम वासना को वश में करना सीखना चाहिए। अनियंत्रित काम वासना से मनुष्य पूरी तरह माया के बंधन में फंस जाता है। भगवान Chaitanya महाप्रभु ने इस माया के से 24 वर्ष की आयु में वैराग्य ग्रहण कर लिया था। यद्यपि उनकी पत्नी 16 वर्ष की थी और माता 70 वर्ष की थी और वे ही अपने परिवार के एकमात्र पुरुष सदस्य थे। यद्यपि वे ब्राह्मण थे और धनी नहीं थे, किंतु उन्होंने संन्यास ले लिया और इस तरह पारिवारिक बंधन से अपने को विलग कर लिया। यदि हम पूर्ण रूपेण कृष्ण भावनामय बनना चाहते हैं तो हमें माया के बंधन को छोड़ना होगा, अथवा यदि हम माया के साथ बने रहना चाहते हैं तो हमें इस तरह रहना होगा कि हम माया के वशीभूत ना हों, जैसा कि भगवान Chaitanya के घनिष्ठ भक्तों में से अनेक गृहस्थों ने किया। किंतु सन्यासियों के प्रति भगवान Chaitanya अत्यधिक कठोर थे। यहाँ तक कि छोटे हरिदास को, जो कि एक महत्वपूर्ण कीर्तन गायक था, किसी युवती पर कामुक दृष्टि डालने के कारण उन्होंने निकाल दिया था।
महाप्रभु ने उससे कहा, तुम मेरे साथ एक संन्यासी के रूप में रह रहे हो, फिर भी एक स्त्री के प्रति कामुक दृष्टि से देखते हो। दूसरे भक्तों ने हरिदास को क्षमा करने के लिए महाप्रभु से प्रार्थना की, किंतु उन्होंने उत्तर दिया, तुम सब लोग उसे क्षमा कर सक कर उसके साथ रह सकते हो, मैं अकेला रहूँगा। दूसरे प्रसंग में जब महाप्रभु को यह पता चला कि एक गृहस्थ भक्त की पत्नी गर्भवती है, तो उन्होंने उसके बच्चे का एक विशेष शुभ नाम रखने के लिए कहा। अतः जब महाप्रभु ने गृहस्थों के लिए संयमित संभोग की स्वीकृति दी थी, तब व्रत के दिन स्नान के बहाने डुबकी लगाकर पानी पीने की पद्धति अपनाकर दूसरों को ठगने के प्रयास करने वाले सन्यासियों के प्रति वे वज्र के समान कठोर थे। दूसरे शब्दों में वे अपने अनुयायियों के बीच किसी भी प्रकार का कपट आचरण सहन नहीं कर सकते थे। Chaitanya Charitamrita हमें बतलाता है कि Chaitanya महाप्रभु ने लोगों को किस तरह माया के बंधन तोड़कर अमर बनने की शिक्षा दी। अतएव जैसा कि पहले कहा गया है, इस शीर्षक का सही अनुवाद होगा जीवंत शक्ति का अमर चरित्र। परम जीवंत शक्ति तो पूर्ण पुरुषोत्तम परमेश्वर हैं। वे परम पूर्ण व्यक्ति भी हैं। जीव असंख्य हैं और वे भी, वे सभी व्यक्ति हैं। इसे समझना अत्यंत सरल है। हम सभी अपने विचारों तथा इच्छाओं में स्वतंत्र व्यक्ति हैं और परमेश्वर भी एक व्यक्ति हैं, किंतु वे इस बात में भिन्न हैं कि वे सर्व प्रमुख व्यक्ति हैं, जिसने कोई, जिनसे कोई पार नहीं पा सकता। क्षुद्र जीवों में एक जीव दूसरे से किसी न किसी मामले में बढ़कर हो सकता है। भगवान भी इन सभी जीवों के समान एक व्यक्ति यानी व्यष्टि हैं, किंतु वे इस मामले में भिन्न हैं कि वे परम व्यक्ति हैं। ईश्वर अच्युत भी हैं, जैसा कि श्रीमद् भगवत गीता में उन्हें संबोधित किया गया है। अच्युत का अर्थ है जो कभी पतित नहीं होता। यह नाम उचित है क्योंकि श्रीमद् भगवत गीता में अर्जुन को मोह हुआ था, किंतु श्री कृष्ण को नहीं हुआ था। कृष्ण अपनी अच्युतता का प्रदर्शन स्वयं करते हैं जब वे अर्जुन से कहते हैं, मैं जब संसार में प्रकट होता हूँ तब मैं ऐसे अपनी अंतरंगा शक्ति से करता हूँ। श्रीमद् भगवत गीता के चौथे अध्याय का छठा श्लोक।
इसी तरह हमें यही, यह नहीं सोचना चाहिए कि जब कृष्ण भौतिक जगत में होते हैं तब वे भौतिक शक्ति द्वारा पराजित हो जाते हैं। कृष्ण तथा उनके अवतार कभी भी भौतिक प्रकृति के वश में नहीं होते, वे सर्वथा मुक्त रहते हैं। वस्तुतः श्रीमद् भागवत में ईश्वरी प्राकृति प्रकृति वाला व्यक्ति उसे बतलाया गया है जो भौतिक प्रकृति में रहते हुए भी उसके गुणों से प्रभावित नहीं होता। यदि एक भक्त ऐसी स्वतंत्रता प्राप्त कर सकता है तो परम भगवान के विषय में तो कहना ही क्या। वास्तविक प्रश्न तो यह है कि भौतिक जगत में रहते हुए हम भौतिक कलमश से कलुषित हुए बिना कैसे रह सकते हैं। श्रील रूप गोस्वामी हमें बतलाते हैं कि हम इस जगत में रहते हुए भी अकलुषित रह सकते हैं जब हम श्री कृष्ण की सेवा को अपना अभीष्ट बना लेते हैं। तब कोई यह उचित रूप से प्रश्न कर सकता है, मैं किस तरह सेवा कर सकता हूँ? यह मात्र ध्यान करने की बात नहीं है जो केवल मन का कार्य है, अपितु यह श्री कृष्ण के लिए व्यवहारिक कार्य करने की बात है। ऐसे कार्य में हमें किसी भी संसाधन को उस को उसका उपयोग किए बिना छोड़ना नहीं चाहिए। जो कुछ भी हो, जो कुछ भी हमारे पास हो, उसका उपयोग श्री कृष्ण के लिए करना चाहिए। हम प्रत्येक वस्तु का टाइपराइटर, मोटर कार, हवाई जहाज, प्रक्षेपास्त्र, हर वस्तु का उपयोग कर सकते हैं। यदि हम लोगों को केवल श्री कृष्ण भावनामृत के विषय में बतलाएं तो भी हम सेवा करते हैं। इस तरह यदि हमारे मन, इंद्रियां, वाणी, धन तथा शक्ति का उपयोग श्री कृष्ण की सेवा में होता है तो हम भौतिक प्रकृति में नहीं रह, रह रहे हैं। आध्यात्मिक चेतना या कृष्ण भावना के बल पर हम भौतिक प्रकृति के स्तर को पार कर जाते हैं। यह तथ्य है कि कृष्ण उनके अंश तथा उनके भक्त अर्थात वे जो उनके लिए कार्य करते हैं भौतिक प्रकृति में नहीं होते, यद्यपि अल्पज्ञ यही सोचते हैं कि वे होते हैं। Chaitanya Charitamrita हमें शिक्षा देती है कि आत्मा अमर है और आध्यात्मिक जगत में हमारे सारे कार्य भी अमर हैं। मायावादी लोग जिनका विचार है कि परम पूर्ण, निर्विशेष एवं निराकार है, यह दलील देते हैं कि स्वरूप सिद्ध आत्मा को बात करने की आवश्यकता नहीं है, किंतु वैष्णव जन।
जो कि कृष्ण के भक्त होते हैं, दलील देते हैं कि जब कोई साक्षात्कार की अवस्था को प्राप्त करता है, तभी वह सचमुच बोलने लगता है। वैष्णव कहता है, इसके पहले तो हम केवल बकवास कर रहे थे, अब हम अपनी वास्तविक बातें, कृष्ण की बातें शुरू करें। अपने मत के पक्ष में मायावादी जल की गगरी का दृष्टांत देते हैं। वे कहते हैं कि जब गगरी जल से भरी रह, भरी नहीं होती तो छलकती चलती है और आवाज करती है, किंतु जल से भरी होने पर नहीं छलकती और आवाज नहीं करती। तो क्या हम जल की गगरियाँ हैं? हमारी उपमा उनसे कैसे दी जा सकती है? अच्छी उपमा वह है जिसमें दो वस्तुओं में यथासंभव अनेक समानताएं हों। जल की गगरी जीवित शक्ति नहीं है, जबकि हम हैं। नित्य मौन ध्यान जल की गगरी के लिए अच्छा हो सकता है, किंतु हमारे लिए यह पर्याप्त नहीं है। जब सचमुच कोई भक्त यह अनुभव करता है कि उसके पास श्री कृष्ण की विषय के विषय में कहने के लिए बहुत कुछ है, तो प्रतिदिन चौबीसों घंटे भी कम पड़ जाते हैं। जो मूर्ख होते हैं उनकी ख्याति तब तक रहती है जब तक वह मौन रहता है, क्योंकि उसका मौन भंग होते ही उसकी पोल खुल जाती है। Chaitanya Charitamrita दिखलाता है कि परमेश्वर के योग यशोगान से अनेक अद्भुत बातों का पता चलता है। हरे कृष्णा।